हेलो दोस्तों, क्या हाल समाचार? IONISATION ENERGY के लेक्चर्स को आज हम लोग फिर से आगे करने वाले हैं और उम्मीद करते हैं कि आप लोग इससे पहले के लेक्चर को कंप्लीट कर लिए होंगे। इससे पहले हमने IONISATION ENERGY में जो लेक्चर लिया है, पहला लेक्चर ए और लेक्चर वन का ए और वन का बी, दो पार्ट, ठीक है। हालाँकि कुल मिला के वो एक ही लेक्चर है, दो पार्ट में, एक लेक्चर थर्टी मिनट्स के राउंड का और एक लेक्चर फोर्टी मिनट के राउंड का है। तो उन लेक्चर्स में हमने जो डिस्कस किया था उसका ये अगला पार्ट है। उसमें हमने आखिर क्या डिस्कस किया था? उसमें हमने डिस्कस किया सबसे पहले डेफिनेशन, फिर उसके बाद सक्सेसिव IONISATION ENERGY के केसेस, फिर उसके बाद हमने डिस्कस किया है उसमें फैक्टर्स अफेक्टिंग IONISATION ENERGY को कौन-कौन सी चीजें प्रभावित करती हैं। फिर हमने डिस्कस किया है एलिमेंटल मतलब एटॉमिक स्टेट और मॉलिक्यूलर स्टेट के IONISATION ENERGY को भी कंपेयर किया है। इसके बाद हमने फिर अगले एप्लीकेशन में period trend of IONISATION ENERGY, group trend of IONISATION ENERGY, और ये जो पीरियोडिक ट्रेंड था वो फिफ्थ नंबर एप्लीकेशन था और ये हम लोगों ने एस एंड पी ब्लॉक में क्लियर किया था। हमने आपसे स्पष्ट बोला था कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स में IONISATION ENERGY या किसी भी चीज के ट्रेंड को अगर आपको डिस्कस करना चाहे मेल्टिंग पॉइंट हो की डेंसिटी हो या IONISATION ENERGY हो या साइज हो, तो उसको अलग से डिस्कस करना होता है। तो चलिए अब हम लोग सेकेंड लेक्चर में आज स्टार्ट कर रहे हैं transition elements in group and IONISATION ENERGY, फिर उसके बाद अपन आएँगे पीरियड पर। आ जाओ, अच्छे से लेक्चर को देखें, मजेदार है और इस सेक्शन से क्वेश्चन भी फ्रीक्वेंट आते हैं, आप किसी भी कंपटीशन को दे रहे हो। तो जब आप ग्रुप को दोस्तों डिस्कस करोगे, मान लो कोई ग्रुप लेते हो one B group, copper silver gold, तो ये आपका थ्री डी सीरीज है और ये आपका फोर डी सीरीज है, ये आपका फाइव डी सीरीज है। आपने साइज में पढ़ा हुआ है कि साइज थ्री डी से बड़ा होता है फोर डी का, और आपने पढ़ा हुआ है कि साइज फोर डी और फाइव डी सीरीज का सेम है। तो स्पष्ट है कि साइज बढ़ने के कारण IONISATION ENERGY डिक्रीज करेगा, बट यहां जो साइज सेम है इसकी वजह है कि इस सीरीज के मेंबर्स को सफर करना होता है पुअरिंग ऑफ शील्डिंग से फोर एफ फोर्टीन, Five D series members suffer from four F fourteen pouring of shielding. अच्छे से देखना बेटा, पुअरिंग ऑफ शील्डिंग आपको इससे सफर करना होता है। और पुअरिंग ऑफ शील्डिंग का जितना साइज पर प्रभाव पड़ता है उससे बहुत ज्यादा प्रभाव एफ फोर्टीन का IONISATION ENERGY पर पड़ता है। मेरे बात को गौर से सुनोगे, मैंने क्या बोला, ये जो पुअरिंग ऑफ शील्डिंग है एफ फोर्टीन डी टेन, इसका जितना साइज पर प्रभाव पड़ता है उससे काफी ज्यादा प्रभाव उसका IONISATION ENERGY पर पड़ता है, क्योंकि वहां इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियर चार्ज से होल्ड रहता है। जैसे थैलियम की साइज को देखो तो वो इंडियम से बड़ी ही है साइज, बोरॉन से बड़ी है aluminium, aluminium gallium approx same है, गैलियम से बड़ी है इंडियम, इंडियम से बड़ी है थैलियम। हां, इसमें कोई दो राय नहीं है कि इंडियम से मामूली रूप से बड़ी है थैलियम, 1.50 एंगस्ट्रॉम एंड 1.55 एंगस्ट्रॉम, मतलब 0.05 का डिफरेंस है। वहीं गैलियम से इंडियम आओगे तो अच्छे डिफरेंस है, 1.25 एंगस्ट्रॉम और 1.50 एंगस्ट्रॉम, तो 0.25 का डिफरेंस है, क्योंकि वहां एफ फोर्टीन नहीं आया और यहां एफ फोर्टीन आया, किसमें, थैलियम में। तो एफ फोर्टीन के कारण इसकी शील्डिंग एक्सट्रीमली पुअर, तो कॉन्ट्रैक्शन अच्छी भी होगी बेटा, अच्छी कॉन्ट्रैक्शन भी, तब भी साइज थैलियम की बहुत बड़ी नहीं है इंडियम से। साइज पर पुअरिंग ऑफ शील्डिंग का उतना बुरा असर नहीं पड़ता है जितना IONISATION ENERGY पर। थैलियम के IONISATION ENERGY को माइंड करो, याद करो, पिछले लेक्चर में आपने पढ़ा बोरॉन के सीधे बाद थैलियम, किसके वजह से, एफ फोर्टीन, क्योंकि पुअरिंग ऑफ शील्डिंग का IONISATION ENERGY में काफी ज्यादा प्रभाव पड़ता है। ठीक है, तो साइज में ये सेम है क्योंकि इसकी पुअरिंग ऑफ शील्डिंग है, बट एबनॉर्मली काफी हाई IONISATION ENERGY हो जाएगी, एबनॉर्मली हाई IONISATION ENERGY होगी। तो आप देख सकते थे कि बोरॉन कहां सेकंड पीरियड, कहां थैलियम सिक्स पीरियड, कितना ऊपर छलांग लगाया। आंख बंद करके बोल दोगे, समझ में आ गया होगा कौन सी चीज, IONISATION ENERGY. तो क्या आपने कंक्लूड किया IONISATION ENERGY को, क्या कंक्लूड किया दोस्तों? सबसे ज्यादा फाइव डी, तब थ्री डी, और सबसे कम डिक्रीज किया फोर डी। आपको अब यह समझ में आ गया होगा। इन जनरल, ये इन जनरल की बात की गई है, किसी किसी ग्रुप में यह फॉलो नहीं भी कर सकता, बट उतने डिटेल में आपको इलेवन ट्वेल्थ जेई एडवांस्ड मेन ये सब में उतने डिटेल्स में आपको नहीं आएंगे, जो आएंगे वो वन बी और टू बी का ही मेजर आएगा। ठीक है, तो चलो आप इसको अब बोल सकते हो, इसका मतलब कॉपर सिल्वर गोल्ड में गोल्ड, गोल्ड के बाद कॉपर और कॉपर के बाद सिल्वर, आपको समझ में आ गया होगा। जिंक कैडमियम मर्क्यूरी में सबसे ज्यादा मर्क्यूरी, देन जिंक और सबसे कम कैडमियम।
अच्छे से बने रहे, वीडियो को ढंग से देखें। और भी ग्रुप की आप इस तरह से बातें कर सकते हैं। अगर आपसे पूछा जाए क्रोमियम वर्सेस टंगस्टन में, तो भले ही टंगस्टन का साइज बड़ा है, बट IONISATION ENERGY 5D होने के कारण इसी का ज्यादा हो जाएगा। आप समझ पा रहे होंगे। मतलब आपसे पूछा जाए आयरन एंड ऑस्मियम में 5D के कारण, 6D के कारण, सॉरी 5D के कारण ऑस्मियम की IONISATION ENERGY ज्यादा हो जाएगी। तो ये वाला अब आपका मामला थोड़ा क्लियर हुआ होगा। हाँ, एक बार फिर से मैं बोलूँगा, आप ऐसा मत कर देना कि लैंथेनम तब स्कैंडियम तब इट्रियम। दोस्त याद होगा हमने क्लियर किया था, हमने स्पष्ट बताया था थ्री बी ग्रुप के जो एलिमेंट्स हैं वो डी ब्लॉक का पहला ग्रुप है, तो वहाँ डी वन है, वहाँ जस्ट अभी शील्डिंग पुअर होनी स्टार्ट हुई है, तो वहाँ कोई सिग्निफिकेंट पुअरिंग ऑफ शील्डिंग नहीं है। तो थ्री बी ग्रुप के हम लोग ने, हम लोगों ने ट्रेंड्स को हमेशा एस ब्लॉक एलिमेंट के ट्रेंड्स की तरह अज्यूम किया है, क्योंकि उसमें पुअरिंग ऑफ शील्डिंग नहीं होती है। साइज भी रेगुलर इंक्रीज किया था, मतलब IONISATION ENERGY रेगुलर डिक्रीज करेगा। याद होगा आपको, साइज में भी ऐसा नहीं हुआ था कि इट्रियम लैंथेनम की साइज चलो सेम हो गई, तो IONISATION ENERGY में भी ट्रेंड उल्टा नहीं होगा, एकदम रेगुलर जैसे एस ब्लॉक में होते हैं। तो क्या हो जाएगा यहां, स्कैंडियम ज्यादा, इट्रियम ज्यादा, लैंथेनम। क्यों? क्योंकि बोलोगे साइज में regular down the group size increase किया था। आपको दोस्त ये समझ में आ रहा होगा अच्छे से। एक इंपॉर्टेंट ग्रुप मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, निकल वाला ग्रुप, निकल ग्रुप अच्छे से देख लो। ऑल्सो अगर आप निकल एट बी ग्रुप को डिस्कस करोगे, ठीक है, निकल, पैलेडियम, प्लैटिनम, अच्छे से देखना बेटा। Four S two three D eight configuration तो हमने मजे में किया है, five S zero four D ten और six S one four F fourteen five D ten, याद होगा, सॉरी नाइन। अब इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि एफ फोर्टीन के कारण इसमें हाईएस्ट जो होगी वो प्लैटिनम की हो जाएगी, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। एफ फोर्टीन की वजह से जो तीनों में हाईएस्ट IONISATION ENERGY होगी वो प्लैटिनम के, की हो जाएगी। अब रहा इन दोनों में, तो बेटा ये देखना फुल फील्ड है, फुल फील्ड है, इसीलिए ट्रेंड क्या आ जाएगा? सबसे ज्यादा प्लैटिनम, तब पैलेडियम और तब निकल। प्लैटिनम, तब पैलेडियम और तब निकल। ये आपका IONISATION ENERGY का ट्रेंड हुआ। जरा गौर करो, सबसे ज्यादा प्लैटिनम और डी टेन के वजह से तब पैलेडियम और तब निकल। डाउन द ग्रुप बढ़ गया। क्या मतलब हुआ? पूरे पीरियोडिक टेबल में अकेला ये वो ग्रुप है जहां IONISATION ENERGY clearly down the group बढ़ता है, बस अकेला, क्योंकि डाउन द ग्रुप तो घटना है। डी ब्लॉक में थ्री डी से फोर डी घटा, बट फोर डी से फाइव डी में फाइव डी का बढ़ गया एफ फोर्टीन के कारण। तो कहीं भी ऐसा नहीं होता कि डाउन द ग्रुप बढ़े। एस ब्लॉक में रेगुलर ट्रेंड है, पी ब्लॉक में भी करीब करीब रेगुलर है। चलो थ्री ए में थोड़ा उल्टा पुल्टा है कि बोरॉन के बाद थैलियम, तब गैलियम, एल्यूमिनियम, तब इंडियम। फोर ए में regular down, but tin lead में लेड ज्यादा टिन से, फिर फाइव ए ऑनवर्ड्स रेगुलर है। तो हर जगह डाउन द ग्रुप डिक्रीज करता है, इंक्रीज करने का कोई सवाल नहीं है। यहां तीनों मेंबर के तीन तरह के कॉन्फ़िगरेशन है। तो ये एफ फोर्टीन के कारण सबसे ज्यादा और इन दोनों में ये डी टेन फुलफिल्ड के कारण ज्यादा और सबसे कम पड़ गया बेचारा निकल। मतलब बोलोगे the only group where IONISATION ENERGY increases downward is nickel group. Clear भी चीजें? देखो चलो मैं इसको कहीं लिख भी दे रहा हूं। The only group of periodic table where IONISATION ENERGY increases downward, आप नीचे लिख लोगे नोट्स में डाउनवर्ड, कौन ग्रुप? निकल ग्रुप। तो ये एक काम की चीज। तो काफी मजेदार रहा। ट्रांजिशन मेटल्स के ग्रुप में आपको इससे ज्यादा कभी क्वेश्चन नहीं आएंगे, ये लास्ट है। आपको यही पूछेगा, या तो इन जनरल जो क्वेश्चन जेईई मेन में या नीट में आते हैं वो copper, silver, gold, zinc, cadmium, mercury आते हैं, लेकिन इन जनरल, अ, बीच में बाकी बहुत सारे ग्रुप के ट्रेंड्स उल्टा पुल्टा भी होते हैं, बट आपके सिलेबस में उतना पढ़ना नहीं होता। लेकिन हाँ, ये ध्यान रहे, आपको अधिक से अधिक आएगा कि क्रोमियम टंगस्टन में बताओ, टिटेनियम हॉफनियम में बताओ, मैग्नीज टेक्नीशियम में बताओ, मतलब पहला मेंबर थ्री डी और फाइव डी, तो थ्री डी फाइव डी में फाइव डी का आंख बंद करके ज्यादा कर लोगे, ठीक है। अब आ, वही सब हमने किया। एक थ्री बी ग्रुप थोड़ा इंपॉर्टेंट था अलग तरह का, तो वो मैंने डिस्कस कर लिया, और एट बी वाला निकल का जो ग्रुप है ये बिल्कुल अलग है, क्योंकि इसमें ट्रेंड ही बहुत उल्टा पुल्टा है, तो इसको हमने डिस्कस कर दिया। तो ये ट्रांजिशन मेटल का ग्रुप में ट्रेंड था, ये आपका एप्लीकेशन नंबर सिक्स था। सेवन नंबर एप्लीकेशन में आते हैं लेके ट्रांजिशन मेटल्स इन पीरियड। तो आप इस पेज का स्क्रीनशॉट ले, और सिर्फ स्क्रीनशॉट नहीं लेना होता, सबका दोस्तों नोट्स बनाते चले अच्छे से और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते चले जाएं। जैसे ही आपके टॉपिक्स एंड होते हो, आपको जो सजेस्टेड बुक है, जो सजेस्टेड मटेरियल है, आप उससे क्वेश्चन को अच्छे तरीके से प्रैक्टिस करें, ठीक है। तो चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।
चलो तो इस पेज में अपन ट्रांजिशन एलिमेंट्स को पीरियड में डिस्कस करते हैं और उसके IONISATION ENERGY को अच्छे से देखो। डेफिनेटली IONISATION ENERGY के ट्रेंड को डिस्कस करने के लिए इसमें कोई दो राय नहीं है, साइज के ट्रेंड्स ध्यान में रहने जरूरी है। तो एक बार साइज पे भी आप बात कर लो। हमने पढ़ा हुआ है कि जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स जब पीरियड में हो तो उसके साइज के ट्रेंड रेगुलर नहीं होते हैं, ठीक है। दो बातें हमने पढ़ी थी, एक तो स्कैंडियम से manganese decreases, iron cobalt nickel remains almost same, copper से जिंक इंक्रीजेस, ये तो ट्रेंड हुआ। दूसरा जो हमने पढ़ा था वो ये पढ़ा था कि मेंबर्स में काफी काफी इनसिग्निफिकेंट डिफरेंसेस होते हैं, काफी माइनर डिफरेंसेस होते हैं। तो अगर साइज की वैल्यू काफी क्लोज होगी दोस्त, तो IONISATION ENERGY की भी वैल्यूज जो होंगे वो काफी क्लोज होते चले जाएँगे, आप समझ सकते हो। साइज बेटा अच्छे से, क्योंकि साइज पर डिपेंड कर रहा है IONISATION ENERGY, तो साइज अगर एक मार्जिनल, एक सिग्निफिकेंट वैल्यू से डिफर करे तब तो IONISATION ENERGY भी एक सिग्निफिकेंट वैल्यू से डिफर करे, और जब साइज में डिफरेंस में काफी कम की वैल्यू रहे, गैप रहे, तो IONISATION ENERGY में तो और कम की गैप बननी ही बननी, मतलब उस अकॉर्डिंग गैप मिनिमम होगी, कम होगी, समझ सकते हो। तो चलो आ जाओ, इसका क्या होगा इंपैक्ट जरा देखें। Scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt अच्छे से बने रहे। एक क्वेश्चन जनरली IONISATION ENERGY से देखे जाते हैं, वो डी ब्लॉक वाले ही, अ, ट्रेंड्स कुछ कुछ आते हैं कभी-कभी, या बाकी चीजों से मिला करके एक क्वेश्चन जो भी है वो बन सकता है। Iron, cobalt, nickel, copper, zinc. आप बोलोगे साइज में स्कैंडियम से manganese R naught decreases, covalent radius, iron, cobalt, nickel R naught करीब करीब रिमेन सेम, और दोस्त कॉपर से जिंक आर नॉट इंक्रीजेज, ठीक है। लेकिन आप एक चीज जरूर लिखोगे कि यहां से यहां जाने पर insignificant, insignificant differences in size, size में बहुत ही कम का डिफरेंस होता है, इसीलिए irregular trend of IONISATION ENERGY। देखना बेटा अच्छे से, irregular trend of IONISATION ENERGY, IONISATION ENERGY का ट्रेंड क्या होगा जी, काफी इरेगुलर होगा। चलो सिर्फ इतना बोलने से भी पल्ला झाड़ के निकला जा सकता है कि ट्रेंड इरेगुलर होगा। बहुत लोगों ने तो दिमाग में लगा लिया होगा जब इरेगुलर को छोड़ो नहीं यार कौन सा कंपटीशन में आने जा रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपको आपके बुक में, मतलब आपका जो एनसीईआरटी है उसमें लिखा तो काफी कुछ होता है, मतलब इन दसों एलिमेंट्स के वैल्यू लिखे हुए रहते हैं जब आप डी ब्लॉक पलटोगे, पीरियोडिक टेबल में तो मिलने से रहा।
दसों एलिमेंट्स के आपको वैल्यू लिखे मिलेंगे, आप उन वैल्यूज को कंपेयर करोगे तो एक ऑर्डर भी तैयार होगा। तो उस अकॉर्डिंग कंपटीशन का यह हक बनता है कि आपको इस दस में से कोई भी पाँच मेंबर, चार मेंबर उठा के पूछ ले। मेरी बात को समझना, उसका हक बनता है। क्यों बनता है बेटा? क्योंकि उसके बुक, उसने बुक में डाल रखा है, तो वो आपसे पूछ सकता है कि चलो बता दो टिटेनियम, मैग्नीज, कोबाल्ट, कॉपर का कंपेयर करो। लेकिन यह भी मुद्दा है कि आप ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो, उसको पता है, तो वो वैसी चीजें 99.99% चांसेस हैं कि वो नहीं पूछेगा जिसमें आप कॉन्सेप्ट ना लगा करके जबरदस्ती का रट रहे हो। वो वैसी चीजें नहीं पूछेगा, वैसी चीजें पूछेगा जिसमें लॉजिक हो, क्योंकि कंपटीशन जो आप नीट का देते हो या जेई का देते हो, बेसिकली वो आपके आईक्यू को चेक कर रहा है, तो आप लॉजिक लगा सकते हो कि नहीं, थोड़ा वो बेस वाला क्वेश्चन पूछेगा। जैसे आपसे पूछेगा कॉपर जिंक का first and second IONISATION ENERGY compare करो, तो वहाँ लॉजिक हमने लगाया, पीछे हमने कंपेयर किया। तो कुछ कुछ मेंबर्स, इंपॉर्टेंट मेंबर्स जो हैं उसका आपसे पूछेगा। आप दसों का ट्रेंड, क्योंकि आपके एनसीईआरटी में क्या है आपको पता भी नहीं, आप जब डी ब्लॉक पलटोगे इन दसों एलिमेंट्स का फर्स्ट IONISATION ENERGY भी दिया हुआ है वैल्यू, इन दसों का सेकंड भी दिया हुआ और इन दसों का थर्ड भी दिया हुआ, मतलब तीस वैल्यूज है। सोचो तुमको कितना ट्रेंड याद करना होगा और तुम याद भी नहीं रख पाओगे। एसपी ब्लॉक में तो हमने चलो एक ट्रिक भी बना दिया था eight seven five six four two three one वाला, इसमें तो उतना आसान भी नहीं है ये। तो इसीलिए तो आपको एक गाइड की जरूरत पड़ती है जो फिल्टर करे इन चीजों को कि पढ़ना बहुत कुछ है बट कंपटीशन में क्या पढ़ के निकला जाए। ठीक है, ज्ञान अलग चीज है बट ज्ञान नहीं, we are interesting in, we are interested in समाधान, सॉल्यूशन में, we take interest in solution. ठीक है, सारे नेताजी आते हैं आराम से भाषण देते हैं कि भाई देश की बेरोजगारी ये है तो गैस का दाम ये हो गया, वो सब, सब गवर्नमेंट आती आने से पहले जो है वो भाषणबाजी करते हैं। तो लेकिन पब्लिक क्या है, पब्लिक क्या सोच करके देती है, वो उसको सोल्यूशन चाहिए। अलग बात है कि वहाँ नहीं मिलता है, लेकिन ये तो एडुकेशन है, यहाँ तो सोल्यूशन लेना ही होगा क्योंकि आपको कंपटीशन क्रैक करना है, वोट देने वाली कोई चीज है नहीं। तो सोल्यूशन यही है कि आपकी एनसीईआरटी में जो लिखी हुई है उसमें से उन चीजों को फिल्टर करना एक अच्छे गाइड का काम है कि कौन सी चीजें हम निकाल के आपके सामने प्रेजेंट करें जिसको कंपटीशन पूछने के 99.9% तक चांस हो। हालाँकि अगर मैं वन वाली वैल्यू कर लूँ, वन को कंपेयर कर दूँ I one first IONISATION ENERGY, तो 60% चांसेस है कि क्वेश्चन उसी से आएँगे। 50% चलो ले लो, बट और भी जो 40-50% चांस है उसको और बढ़ाने के लिए, मतलब अप टू 90 तक श्योर करने के लिए हम सेकंड के भी कुछ वैल्यू को लेंगे, थर्ड को भी कुछ वैल्यू को लेंगे। ठीक है, तो वो गाइड का काम है। इसीलिए मैं बोलता हूँ कि टीचर के हाथ में ना बेटा किसी चीज को क्रिएट करना और डिस्ट्रॉय करना, दोनों चीज उनके हाथों में होता है, उनकी मुट्ठियों में होती है। तो एक टीचर को बहुत सोच समझ करके पढ़ाना चाहिए, किसी भी गाइड को एक सोच समझ करके एक रेंज प्रोजेक्ट करना चाहिए कि हमारे बच्चों के लिए क्या बेनिफिशियल है। हाँ, नॉलेज भी जरूरी है, क्या पता आप में से कोई स्टूडेंट कल को टीचर बन जाए, तो अगर वो भी यही बात करे कि बेटा कट के निकल लो, ये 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 पढ़ लो, तो ऐसा थोड़ी ना होता है। आप में से कल को कोई टीचर बने जो मैं जेई नीट पढ़ा रहा हूं, वो जेई नीट ना पढ़े, जैम पढ़ाए, जेआरएफ पढ़ाए, पीएचडी पढ़ाए, समझ रहे हो आप? तो उस समय में नॉलेज भी काम की चीज है, नॉलेज भी आनी चाहिए, नॉलेज भी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि जो यूज है बस उसी को लो, जो कंपटीशन क्रैक करना हो। बैलेंस, आई मीन बैलेंस किस चीज में? नॉलेज के बीच, ज्ञान के बीच और समाधान के बीच एक बैलेंस चाहिए, इसी को कंपटीशन कहते हैं। ठीक है, तो चलिए आइए, पहले हमने ये इसमें क्लियर किया कि ट्रेंड इरेगुलर होंगे, हमने ये क्लियर किया कि IONISATION ENERGY में, अ, जो वैल्यू उसका जो ट्रेंड बनेगा वो इरेगुलर होगा। अब चलो मैं लिख करके दिखाता हूं ट्रेंड को, जरा ध्यान दो। स-, राइट साइड इन जनरल बढ़ेगा, इन जनरल राइट डिक्रीज कर रहा साइज, राइट वर्ड साइज डिक्रीज करता है, तो in general IONISATION ENERGY increases, इतना तो लिख ही सकते हो ना, इरेगुलरली लेकिन इंक्रीज करेगा राइट साइड क्योंकि साइज डिक्रीज कर रहा। अब देखो तो सबसे राइट में कॉपर जिंक, आपने पढ़ा था कॉपर जिंक में किसकी IONISATION ENERGY फर्स्ट ज्यादा, याद करो पिछले लेक्चर में, फर्स्ट में जिंक ज्यादा थी स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन की वजह से, और सेकंड में कॉपर ज्यादा हो गई थी। तो सबसे ज्यादा कौन लोगे? जिंक। ध्यान से, जिंक के बाद अगला नंबर है आयरन का, अगला नंबर है कोबाल्ट का, अगला नंबर है कॉपर का, तब है निकल का, फिर इधर लौट के आओगे मैग्नीज का, फिर है टिटेनियम का, और फिर यहां से आके रेगुलर है chromium and then vanadium and then scandium. कहां से लगा पाओगे? कहां से लगा पाओगे? स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन जिंक छोड़ के किसी के पास नहीं है, कहां से लगा पाओगे? देखो कितना इरेगुलर ट्रेंड है। जिंक, जिंक के बाद iron, cobalt, copper, nickel, manganese और पीछे टिटेनियम, क्रोमियम एंड कहां से लग पाएगा? काफी इरेगुलर। ठीक है, तो आपके काम की चीज अब इतनी नहीं है। आप जो इसमें से याद रखोगे, क्या याद रखोगे ये देखो, वो मैं बाद में कर दूंगा। ठीक है, मैं अगले पेज में इन उसको समरी उसका मैं बना दूंगा। आपको जो याद रखना फिर भी वो ये याद रखना है, जिंक, कॉपर, स्कैंडियम, चलो मैग्नीज भी ले लो, स्कैंडियम, और ये भी ले लो, ठीक से।
ये मेनली याद रखना। तो इसमें ट्रेंड रेगुलर ही है, जिंक 30, 29, 25, 24, 21, इसमें करीब करीब रेगुलर ही है, करीब करीब इसमें रेगुलर ही है। अब आ जाओ आई ई टू। जब आप आई ई टू का ट्रेंड लोगे, इसको मैं फिर से सुलझाऊँगा, थोड़ा और सुलझाऊँगा कि आपको याद क्या-क्या रखना, क्योंकि ट्रेंड इरेगुलर है। आप जिंक को याद रखो वन में सबसे ज्यादा जिंक है और सबसे कम स्कैंडियम। चलो ना, नहीं कुछ तो बेटा इतना तो याद रख सकते हो ना। राइट वाला हाईएस्ट तो जिंक हाईएस्ट, स्कैंडियम लोवेस्ट। अब टू एक बार फिर से इरेगुलर ट्रेंड, इरेगुलर ट्रेंड, ठीक से देखोगे ये तो क्लियर है इरेगुलर ट्रेंड। अब इसमें मेरे को ये बताओ आई ई टू हाईएस्ट किसकी होगी? जो आपसे क्वेश्चन आएगा उस पर फोकस होते हैं, पूरे ट्रेंड को नहीं पढ़ते हैं। पागल हो जाओगे यार, वन का इतना लगाओगे, टू का उतना लगाओगे, थ्री का उतना, एनसीईआरटी इतना करोगे तो कवर, कंपटीशन को कवर करो। तो आई टू हाईएस्ट कौन होगा? राइट वर्ड हाईएस्ट होगा, बट आपने पढ़ा था कॉपर जिंक में इस बार कॉपर ज्यादा होता है, तो हाईएस्ट हो गया कॉपर, जिंक नहीं। और लोवेस्ट कौन होगा? लोवेस्ट उसी कोना में होगा, कौन सा? स्कैंडियम। ठीक है, अब आ जाओ आई थ्री, वो भी इरेगुलर होगा, ये भी दोस्त इरेगुलर ट्रेंड होगा, ये भी इरेगुलर ट्रेंड होगा। चलो आ जाओ, अगर मैं बात करूँ इसमें आई थ्री हाईएस्ट कौन? राइट वर्ड हाईएस्ट होता है, तो कॉन्फ़िगरेशन के हिसाब से क्या जिंक हाईएस्ट बनेगा? सोचो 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 सोचो, four S two three D ten, दो के बाद फुल फील्ड हो जाएगा, four S one three D ten, दो के बाद डी नाइन बचेगा, एक एक दो के बाद डी नाइन बचेगा, मतलब सही में फुल फील्ड के कारण जिंक ही होगा और अच्छे वैल्यू से ज्यादा होगा। और लोवेस्ट कौन होगा? लोवेस्ट में वही रह जाएगा। तो आपने क्या देखा, तीनों IONISATION ENERGY में आई ई वन में हाईएस्ट कौन रहा? जिंक। लोवेस्ट कौन रहा? स्कैंडियम। आई ई टू में हाईएस्ट कौन रहा? कॉपर। लोवेस्ट कौन रहा? स्कैंडियम। थ्री में हाईएस्ट कौन रहा? जिंक। और लोवेस्ट कौन रहा? स्कैंडियम। अब अगला पॉइंट अच्छे से बने रहिएगा। अगला पॉइंट, आपसे ये वाला जो मेंबर है, अच्छे से देखोगे, ये वाला जो मेंबर है वैनेडियम क्रोमियम मैग्नीज वाला, ये वाला मेंबर तीनों वैल्यू याद रहना चाहिए। क्वेश्चन देखो, ये काफी कंपटीशन में पूछा गया, किसका किसका मैंने बोला? वैनेडियम। अब मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूं, वैनेडियम, क्रोमियम, मैग्नीज, आयरन, ठीक है बेटा, 23, 24, 25, 26, इनका तीनों IONISATION ENERGY याद रहना है। वन में जरा देखो ट्रेंड, ध्यान से देखो, इन तीनों में कौन सबसे ज्यादा है? एफ ई राइट वाला, फिर एम एन, फिर सी आर, फिर वैनेडियम, मतलब रेगुलर है, राइट बढ़ेगा। Sorry, vanadium, chromium, manganese, iron, सही है, रेगुलर ट्रेंड है। लेकिन आई ई टू में क्या है? टू में, टू में इन चारों मेंबर का, मेरी बात को अच्छे से ध्यान दे, टू में इन चारों मेंबर का लगाना है बॉर्डर, हमने लगाया तो है नहीं, बीच में छोड़ दिया। तो टू में अगर आप इन चारों मेंबर का लगाएँगे तो इन चारों में टू के हिसाब से जरा देखो किसका स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होगा, इसका एक लूज करने के बाद डी फाइव हो जाएगा, जबकि इसका एक लूज करने के बाद एस वन रहेगा, इसका भी एस वन रहेगा, इसका भी एस वन रहेगा, मतलब क्रोमियम। ठीक है, देखो अब मैं याद रखता हूं, ठीक से देखो वैल्यू को, 456, मैं याद रखता हूं 456, और 3 के लिए मैं याद रखता हूं 546। क्या क्या बोला मैंने? 456, 546, 456, 546 बोल लो हिंदी में। मतलब क्या हुआ? मतलब जरा देखो, 4 किसके लास्ट में है? क्रोमियम। 5 किसके लास्ट में है? मैग्नीज। और 6 किसके लास्ट में है? आयरन। और एक बच गया वैनेडियम, पीछे लगा दो। ठीक है, अब देखो 3 में क्या मैंने याद रखा? 546, 546। तो देखो कैसे, 5 के वो सबसे ज्यादा वाला, 5 किसके लास्ट में है? मैग्नीज। 4 किसके लास्ट में बेटा? 4, chromium. Look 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 look. और 6 किसके लास्ट में है? आयरन। और वैनेडियम पीछे। देखो कितना तरीके से हुआ। और 1 वाला ट्रेंड रेगुलर था, 1 वाला ट्रेंड क्या है? रेगुलर है। क्या रेगुलर है? रेगुलर है। 6 5 4 रेगुलर था। आयरन 6, मैग्नीज 5, क्रोमियम 4 और वैनेडियम है।
तो वन में प्रॉब्लम नहीं है इन चारों मेंबर में, वो रेगुलर है, राइट वर्ड इंक्रीज करेगा तो आयरन की तरफ। टू थ्री इरेगुलर था तो हमने एक मतलब एक नंबर याद रखा दोनों के लिए और उससे हमारा अरेंज हो गया ये टेढ़ा मेरा सारा। क्या? चार सौ छप्पन और पांच सौ छियालीस। अगर कभी कंफ्यूजन हो जाए, जैसे कभी कभी मेरे को बीइंग स्टूडेंट अगर मैं सोचूं तो इससे कंफ्यूजन हो जाता कि चार सौ छप्पन किस में था, सेकंड IONISATION में कि थर्ड में, तो मैं याद देखो मैं कैसे उसको भी पकड़ लेता हूं, ध्यान दो। जब सेकंड की बात करूं तो एक लूज हुआ है, तो मैं सोचूंगा कि एक लूज करने के बाद इन चारों मेंबर में किसका स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होगा। तो एक लूज करने के बाद क्रोमियम का स्टेबल होगा थोड़ा डी फाइव, इसीलिए क्रोमियम के लास्ट में चौबीस, ट्वेंटी फोर, चार, इसीलिए चार सौ छप्पन इसका होगा। और इस वाले में आओ, दो लूज करने के बाद थर्ड IONISATION ENERGY डिफाइन होगी, तो मैं सोचूंगा दो लूज करने के बाद किसका स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन हुआ, तो दो लूज करने के बाद मैग्नीज का स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होएगा बेटा, क्योंकि four S two three D five है, दो लूज करने के बाद मैग्नीज का हो गया स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होगा। समझ रहे हो ना कैसे, four S two three D five है ना रे, इसीलिए इस वाले में जाओगे तो मैग्नीज वाला आ जाएगा। तो फोर फाइव सिक्स इसमें याद रखा, फाइव फोर सिक्स इसमें याद रखा, और इस तरीके से हमने इसको लगा दिया। आपको याद देखो कितनी आसानी से हो गया। और ये श्योर है 99.99% से चांसेस हैं कि अगर आपसे जेई में या नीट में second IONISATION ENERGY, third IONISATION ENERGY पूछेगा तो इसी तीन मेंबर का पूछेगा, क्रोमियम, मैग्नीज, आयरन, बहुत से बहुत वैनेडियम जो डाल दिया। आप सीबीएसई का पेपर पलट करके देखो, आपको दो हज़ार आठ में भी क्वेश्चन मिल जाएगा। वो बहुत बार ऐसा पूछा हुआ है कंपटीशन में, और इन्हीं तीनों के बारे में पूछता है, क्योंकि बाकी पूछेगा बेटा तो काफी इरेगुलर ट्रेंड है, वहां कॉन्सेप्ट लगना डिफिकल्ट है। यहां लगा ना रे कॉन्सेप्ट कि सेकंड में एक लूज करने के बाद स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन, यहां लगा ना रे कॉन्सेप्ट कि थर्ड में दो लूज करने के बाद स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन, एमएन का डी फाइव। कॉन्सेप्चुअल चीजें पूछी जाती हैं, ऐसा नहीं कि किताब में जितनी चीजें हैं उठा के पूछ डालो। अलग बात है कि क्वेश्चन सेट करने वाले भी इंसान होते हैं, अगर थोड़े इगोस्टिक आ गए तो उनको लग गया बेटा हमने किताब में तो डाल ही रखा है, तेरे को पढ़ना है तो मैं कहीं से पूछ लूं। जैसे स्कूल में हम लोग पढ़ते हैं तो टीचर कभी-कभी, अ, क्या कोई मूडी टीचर हो जाते हैं, चाहते हैं बच्चों को नंबर ही ना मिले, कम नंबर आए, तो क्वेश्चन सेट करने वाले लोग भी इंसान ही हैं, तो कभी-कभी वो आन बान शान वाली चीजें आ गई तो चलो टफ चीजें उठा के डाल ली, उनका अपना लेवल हाई है वही हाई डाल लो। लेकिन इन जनरल अगर बात करूं तो वो यही चीज आपसे पूछेगा। तो मैंने बड़ी अच्छी चीज यहां पर डिस्कस करी है, आप इसको अच्छे से मेमोराइज रखो। जैसे हमने एसपी ब्लॉक के लिए आपको ट्रिक दे रखा था eight seven five six four two three one का, उसी तरीके से हमने डी ब्लॉक के इन तीन मेंबर के लिए इंपॉर्टेंट ट्रिक दिया है five four six and four five six का। और वन में तो रेगुलर है आयरन, इन इधर वाले शुरू के चार मेंबर में तो रेगुलर ट्रेंड है वन में, ठीक है, टिटेनियम छोड़ के ही बात किया मैंने। तो चलो ये सेकंड पेज का अच्छे से स्क्रीनशॉट लो, स्क्रीनशॉट को आपको नोट भी करना है और प्रॉब्लम प्रैक्टिस जारी रखनी है।
चलो आ जाओ दोस्तों, नेक्स्ट एप्लीकेशन जो हमने उठाया है वो है sudden jump in IE's values. IONISATION ENERGY के वैल्यू में सडन जंप, सडन अचानक, जंप उछाल, IONISATION ENERGY के वैल्यू में अचानक उछाल और उसके वजह से एस्टिमेशन ऑफ वैलेंस प्रॉपर्टीज, मतलब आपके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं उनसे बहुत सारी प्रॉपर्टी जुड़ी हुई है नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स से, उसके उस प्रॉपर्टीज को, उन प्रॉपर्टीज को कनेक्ट करते हैं अपन किससे, sudden jump in IE's values, IONISATION ENERGY के सक्सेसिव वैल्यूज में सडन जंप, अचानक उछाल। चलो मैं एप्लीकेशन करके दिखाता हूं, थोड़ा और आप अच्छे से पकड़ पाओगे, बने रहे आप वीडियो पर, ध्यान दें। चलो मैंने बोला कि ये मान लो कोई एलिमेंट है, इसका सेल बाय तीन सेल मान लो मैंने ले लिया, ठीक है, चलो मैंने मान लिया, इसके पास मैंने लिख लिया ये दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है और ये चलो ये अंदर के बाकी इलेक्ट्रॉन्स, ये पहला इलेक्ट्रॉन, ये दूसरा इलेक्ट्रॉन, ये अंदर का इलेक्ट्रॉन, तीन ऑर्बिट हमने ले लिया। अब इसको लूज करने में लगने वाला IONISATION ENERGY 1, चलो हमने ले लिया एक्स किलोजूल पर मोल। अच्छे से देखना बेटा, सेकंड इलेक्ट्रॉन बाहर वाले ऑर्बिट से अपन निकाल रहे हैं और उसका IONISATION ENERGY I E two define होगा वाई किलोजूल पर मोल। अब जो ये थर्ड निकालोगे दोस्त, हमने ले लिया जेड किलोजूल पर मोल। तो अगर मैं पूछूँ एक्स वाई जेड की वैल्यू में कंपैरिजन क्या होगा, आप बोलोगे सर इतनी आसान चीज क्यों पूछ रहे हो, फर्स्ट से ज्यादा होती है सेकंड, सेकंड से ज्यादा होती है third, successive I's values are always higher. तो आप बोलोगे सर एक्स से बड़ी है वैल्यू वाई और वाई से वैल्यू बड़ी है जेड। मैं बोलूँगा जी नहीं, गलत है ये। सर, सर गलत कैसे हो गया, ये आप क्या बोल रहे हो? सही ये है, एक्स से बड़ा वाई और वाई से काफी बड़ा जेड। बड़ा और बहुत बड़े में जो डिफरेंस है वो बहुत का है, और ये बहुत जो है दिस इज एन एडजेक्टिव, विशेषण है। बेटा विशेषण को विशेषता के साथ इस्तेमाल करना आना चाहिए। आप बोलोगे कि मैं हिमालय के सामने खड़ा हूँ, हिमालय मेरे से बड़ा है, पागल हो क्या है, ऐसा कहीं बोला जाए? क्या बोलोगे? हिमालय मेरे से बहुत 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 बड़ा है। कोई अगर अच्छा पढ़ा रहा, आप बोलो हाँ ठीक पढ़ाते हैं, लेकिन अगर वो अच्छा पढ़ा रहा है तो ही डिजर्व्स या सी डिजर्व्स, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। माँ खाना बनाती है, आपको अच्छा लगता है खाना, हाँ ठीक है, नहीं माँ के हाथों का खाना एक विशेषण अपन देते हैं। तो ये एडजेक्टिव आपने बनाया यार, इस्तेमाल भी करो। जब वैलेंस इलेक्ट्रॉन खत्म हो जाएगा तो बेटा आपका न्यूक्लियर चार्ज का इफेक्ट बाहर के सेल पर जितना होगा, आपको तो पता है कि इस पर अंदर वाले ऑर्बिट पर यह जेड इफेक्टिव काफी ज्यादा होगा, यहाँ जेड इफेक्टिव लो होगा, यहाँ जेड इफेक्टिव काफी हाई होगा।
चाहे इनर्ट गैस कॉन्फ़िगरेशन अचीव हो या ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ये जो वैल्यू बढ़ा, इसी को बोलते हैं सडन जंप, अचानक उछाल, sudden jump in IONISATION ENERGY। अब आपको समझ में आ गया होगा। तो जब लगातार 5 6 7 8 IONISATION ENERGY की वैल्यू दी हुई हो, तो उसमें जहां पर अचानक उछाल हुआ हो, उससे पहले वाले सारे इलेक्ट्रॉन्स कहां के होंगे, अंदर के या बाहर के? बोलो सर बाहर के। तो आपने क्या निकाल लिया दोस्त? सर वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितनी? सर 2। तो एम पर स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट कितने आएंगे? सर प्लस टू। आपको समझ में आ गया होगा, एम का stable oxidation number sir plus two, stable valency 2। मैं बोलूंगा फॉर्मूला ऑफ ऑक्साइड क्या होगा? फॉर्मूला ऑफ ऑक्साइड क्या होगा? तो आप बोलोगे कि सर एम पर 2 प्लस लाओगे और ओ पर 2 माइनस लाओगे, सर एमओ। मैं बोलूंगा फॉर्मूला ऑफ फ्लोराइड क्या होगा? आप बोलोगे कि सर बड़े आसानी से अब लिखा जा सकता है फॉर्मूला ऑफ फ्लोराइड। आप बोलोगे सर एम पर 2 प्लस लाओगे और एफ पर 1 minus, formula becomes M F two. इसी तरीके के कुछ कुछ क्वेश्चंस आते हैं सडन जंप से। वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स की संख्या बताओ, ग्रुप नंबर बताओ, टू ए ग्रुप नंबर बताओ, स्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ, ऑक्साइड का फॉर्मूला बताओ, सल्फाइड, अ, फ्लोराइड का फॉर्मूला बताओ। यही सब चीज कुछ कुछ आपसे क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, हर तरह की चीजें हमने डिस्कस करी। चलो मैं एक करके दिखाता हूं, एक क्वेश्चन डालता हूं, एक एप्लीकेशन डालता हूं, उससे आप पकड़ लेंगे। आप थर्ड पेज में हैं, ध्यान से देखें। सक्सेसिव आईईज वैल्यूज, आईपी चलो लिखता हूं, आईई और आईपी में फर्क यही है कि ये पोटेंशियल है और वो एनर्जी है। पोटेंशियल को इलेक्ट्रॉन के चार्ज से मल्टीप्लाई करके आप जूल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हो। तो successive IPs values of an element given as, of an element given as IP1 1.2 electron volt, IP2 मैंने पूछा हुआ कंपटीशन का क्वेश्चन डाल दिया 25 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, IP3 150 electron volt और IP4 115 electron volt, uh, sorry 1500 electron volt. First कितना दिया बेटा 1.2, सेकंड कितना दिया 25, थर्ड 150 और फोर्थ 1500। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, चार कॉन्फ़िगरेशन दे रहा हूं, मैं बोल रहा हूं कि कौन सा कॉन्फ़िगरेशन इसको जस्टिफाई कर रहा है। Which of the following electronic configuration describes most precisely the given IE's values या IP's values. दिए हुए IONISATION ENERGY के वैल्यू को कौन सा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सही सही जस्टिफाई कर रहा है? पहला अच्छे से देखोगे one s two, two s two, two p six, three s two, sorry three s one. दूसरा one s two, two s two, two p six, three s two. तीसरा one s two, two s two, two p six, three s two, three p one. और चौथा one s two, two s two, two p six, three s two, three p two. चौथा है three s two, three p two. आराम से आप एप्लीकेशन को देखें, सोचें आपको क्या लगता है कौन सा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपके दिए हुए IONISATION ENERGY के वैल्यूज को सही सही एक्सप्लेन कर रहा है। वीडियो को पॉज भी कर ले सकते हैं अगर आप थोड़ा ज्यादा टाइम चाह रहे हो, अदरवाइज मेरे साथ भी डिस्कस कर सकते हैं। सोचो सोचो, 1.2, 25, 150 एंड 1500 कॉन्फ़िगरेशन कौन सा सही सही एक्सप्लेन कर रहा है दिए हुए आईपीज वैल्यूज को? निकला ए, ए सोच रहे हो, सी सोच रहे हो? नहीं सर मैं तो बी सोच रहा हूं। हम्म, चलो देखो, मैं आपकी तरह सोच के बता रहा हूं। मेरे को यहां लग रहा है 1.2, 25, यार 20 गुना का डिफरेंस है, वहां 6 टाइम्स का डिफरेंस है, वहां 10 टाइम्स का डिफरेंस है, यार बहुत बड़ा डिफरेंस है। इसका मतलब ये वैलेंस है, एक वैलेंस जिसमें आएगा, एक वैलेंस थर्ड सेल, ये सेकंड सेल, एक वैलेंस, वहां दो वैलेंस थर्ड सेल, यहां थर्ड सेल तीन वैलेंस, थर्ड सेल चार वैलेंस। लग रहा है ए, कुछ लोग ए सोच रहे होंगे, कुछ लोग सोच रहे होंगे यार यहां 20 की वैल्यू है, वहां 125 की, 125 की वैल्यू है, वहां यार बहुत वैल्यू है, 1350 डिफरेंस बड़ा लग रहा है। इसका मतलब यहां पे डिफरेंस बड़ा लग रहा है, मतलब इससे पहले वाला सारा वैलेंस है। तो तीन वैलेंस, तीन वैलेंस मतलब C number three s two three p one. कौन सही है, ए वाले या सी वाले? कौन सही है, ए वाले या सी वाले? कौन सही है, ए वाले या सी वाले? सी वाले सही है। क्यों बेटा? चलो एक्सप्लेन कर रहा हूं।
ठीक है, देखने से ए वाला भी लग रहा है कि वैल्यू अचानक उछाल लिया है, बट सडन जंप जो होता है वो शुरुआत के जो IONISATION ENERGY के वैल्यूज हैं उसमें वो बड़ा डिफरेंस दिखेगा आपको, बहुत बड़ा डिफरेंस। टाइम्स की तो मैंने बात ही नहीं की, यहाँ टाइम्स इसलिए लग रहा है बड़ा है क्योंकि ये वैल्यू ही ऑलरेडी छोटा है, वन और टू की क्या औकात, तो ये वैल्यू ही ऑलरेडी छोटी है, इसलिए आपको टाइम्स ज्यादा लग रहा। और दूसरी बात, आप फंसोगे कहां पे, जरा देखो, पहली वैल्यू लो है, अगर दूसरी वैल्यू हाई है बीस गुना के कारण, ट्वेंटी टाइम्स के कारण, अगर ए वालों को मैं बता रहा हूं, और तीसरी वैल्यू नॉर्मल लग रही है, छह गुना बड़ी है, चौथी भी थोड़ी बड़ी लग रही है, दस गुना बड़ी। तो जरा सोचो, अगर आपने ए आंसर किया तो पहली तो बड़ी समझ में आ रही है सडन जंप, दूसरी नॉर्मल टू पी सिक्स से टू पी फाइव कोई स्टेबल नहीं है, लेकिन तीसरी वाली वैल्यू क्यों, तीसरी से चौथी वाली क्यों बड़ी हो जाएगी? टू पी फाइव से टू पी फोर जाना तो कोई स्टेबल नहीं है, तो अचानक फिर कहां से उछाल आया? मेरी बातों को समझो, जिन्होंने ए आंसर किया है मैं उनको काट रहा हूं, फिर से रिपीट कर रहा हूं, जरा देखो, ए वालों के लिए मैं बता रहा हूं। ए वालों का पहला तो क्लियर समझ में आ रहा है कि चलो ठीक है, ए लिया, यहां सडन जंप लिया, तो फर्स्ट से सेकंड जाने पर बड़ा जंप लिया बीस गुना। अब सेकंड से थर्ड जाने पर नॉर्मल जंप, क्योंकि टू पी सिक्स से टू पी फाइव जाओगे तो कोई स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन तो अचानक नहीं आया, पी फाइव स्टेबल नहीं है, तो यह भी समझ में आया। लेकिन अगला जंप क्यों बड़ा है? टू पी फाइव से टू पी फोर जा रहा है, कोई स्टेबल टू पी फोर तो है नहीं, तो फिर ये इतना बड़ा जंप क्यों ले लिया? इसका मतलब ए गलत है। अब सी को जरा देखो, सी को पी वन से एस टू गए आप, तो एस टू भी तो बेटा भरे हुए ऑर्बिटल है, भरा हुआ आपका ऑर्बिटल है, पेयर्ड ऑर्बिटल है, तो बेटा जब पी वन से तू एस टू गया, वहां भी आपको फील्ड ऑर्बिटल मिल रहा है, बात तो वहीं पर हो गई, इसीलिए पहली बार आपको उछाल थोड़ा अधिक मिला, लेकिन सडन जंप नहीं दोस्त, ये थोड़ा स्टेबल है लेकिन इसको सडन जंप नहीं, बेइज्जती है सडन जंप की। मैंने क्या बोला, सडन जंप कब होता है? जब आपका बाहर वाला ऑर्बिट खत्म हो जाए, आप अंदर वाला इलेक्ट्रॉन निकालते हो। तो क्या ये अंदर वाला इलेक्ट्रॉन निकल रहा है? दोनों तो थर्ड सेल का है बे, तो ये सडन जंप नहीं है, ये थोड़ा सा बीच में एक स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन आया, उसके वजह से आपको जंप दिख रहा है, ये सडन जंप नहीं है। तो पहला वाला क्लियर हुआ, S2 के वजह से ये थोड़ा जंप ठीक ठाक था। अब S2 से S1 जाएगा इसलिए नॉर्मल है, S1 कोई स्टेबल नहीं है, और S1 से P6 जाएगा अगला, इसीलिए सबसे बड़ा है, तो सीना ठोक के बोलोगे आंसर सी होगा। तो सडन जंप कैसे जस्टिफाई करोगे बेटा, कैसे रिकॉग्नाइज करोगे सेकंड सडन जंप को? लगातार दिए हुए IONISATION ENERGY के वैल्यूज में जब आपको लगे कि ये वैल्यू अचानक बहुत ज्यादा का जंप ले लिया है, तब वो सडन जंप उससे पहले वाले सारे वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स में काउंट हो जाएंगे। तो अगर आपसे मैं बोलूं कि इसको देख के बोलो कि किस ग्रुप का एलिमेंट है, बोलोगे तीन वैलेंस थ्री ए का एलिमेंट देख लो, एल्यूमिनियम निकल रहा है थ्री ए का।
मैं बोलूं stable oxidation state plus three, मैं बोलूं फॉर्मूला ऑफ ऑक्साइड तो एम पर थ्री प्लस चूंकि वैलेंस तीन है और ओ पर टू माइनस तो एम टू ओ थ्री। मैं बोलूं फॉर्मूला ऑफ फ्लोराइड एफ पर एक माइनस एम पर तीन प्लस तो formula of fluoride becomes M F three. Clear हुई चीजें? तो आप अच्छे से आपने सीखा होगा सडन जंप के कॉन्सेप्ट को, बाकी आप क्वेश्चंस करोगे तो और अच्छे से आपकी चीजें क्लियर होंगी। एक लेक्चर तो मैं, अ, जो लूंगा वो नेक्स्ट वाला लेक्चर कंप्लीट प्रैक्टिस पे ही लूंगा, वो ढेर सारा मैं आपको प्रैक्टिस करवाने जा रहा हूं, अगले लेक्चर में करवाऊंगा, तो उससे चीजें और ज्यादा आपकी क्लैरिफाई होंगी। तो चलो आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लो और स्क्रीनशॉट को नोट भी करना है, नोट्स बनाना है और रेगुलर प्रैक्टिस करते रहना है जो भी आपको सजेस्टेड बताए हुए बुक्स हैं उससे। तो जल्दी से बेटा आप स्क्रीनशॉट लीजिए। Next application number ninth, metallic character. आज के लेक्चर में मोस्टली चीजें हम लोग वो कर रहे हैं डिस्कस जहां कंफ्यूजन लोगों को होता है। यहां भी एक कंफ्यूजन का सब्जेक्ट है, तो फिर ज्ञान नहीं समाधान वाली बात अपन करेंगे। What is metallic character? लोग सोचते हैं कि मेटेलिक कैरेक्टर बेसिकली हुआ कि यदि मेटल का कैरेक्टर, मतलब अब उसको देखने का दो नजरिया है, ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। एक लोग वैसे हैं जिनका यह मानना, क्योंकि डिजाइन की भी चीजें हैं अपने हिसाब से, इनका यह मानना है कि मेटेलिक कैरेक्टर मतलब जिस एलिमेंट में अगर दो एलिमेंट का मेटेलिक कैरेक्टर कंपेयर करना तो जिसमें मेटल की प्रॉपर्टी अच्छी हो। सवाल उठता है कि आप मेटल की प्रॉपर्टी किसको मानते हो, इसका तो कोई डेफिनेशन हो नहीं, होता नहीं, एग्जैक्ट एग्जैक्ट डेफिनेशन तो है नहीं। आपने क्या पैरामीटर्स लिया है मेटल के डेफिनेशन के लिए? कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ये सोचते हैं कि मेटेलिक कैरेक्टर का मतलब हुआ कि मेटल की जो खास बात होती है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, उस टेंडेंसी को बताना, means reciprocal of IONISATION ENERGY. मेरी बातों को समझिएगा। हमने बोला बेटा दो तरीके के लोग हैं, दो तरीके के टीचर हैं। एक वो ये डिस्कस करेंगे कि मेटेलिक कैरेक्टर का मतलब हुआ मेटल का character, metal is known for its solidity, metal is known for metallic bonding inside the crystal, वहां मेटल एटम्स बहुत स्ट्रांगली बॉन्डेड हैं। तो एक वो कैटेगरी के लोग हैं जो मेटेलिक कैरेक्टर को ऐसे, अ, डिफाइन करेंगे कि जिसमें मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रांग होगा, वो वाला को तुम मेटेलिक कैरेक्टर ज्यादा बोलोगे। जैसे सोडियम और आयरन में किसका मेटेलिक कैरेक्टर अच्छा है, तो आयरन की। सोडियम काफी सॉफ्ट मेटल, उसके मेटेलिक बॉन्ड काफी वीक है। और जो सेकंड कैटेगरी वाले लोग हैं वो बोलेंगे कि लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन जिसने आसानी से किया है वो बेटर मेटल है, क्योंकि मेटल की कैरेक्टर है, उसका कैरेक्टर इलेक्ट्रॉन लूज करना। तो सोडियम और आयरन में जिसकी IONISATION ENERGY कम होगी वो ना इलेक्ट्रॉन आसानी से लूज करेगा। तो IONISATION ENERGY किसकी कम होगी? सोडियम की। एस ब्लॉक है तो सोडियम का मेटेलिक कैरेक्टर ज्यादा। फंस गए आप।
फंस गया। इसमें भी कोई दो राय नहीं है कि कंपटीशन में दोनों तरीके की, दोनों तरीकों से, दोनों नजरियों से क्वेश्चन पूछा जाता है। सही क्या है, क्या फर्क पड़ता है, हम भी तो दो में से किसी एक कैटेगरी में होंगे। अलग बात है कि हम एक ऐसे टीचर होंगे या गाइड होंगे जिसने दोनों नजरियों को सामने रखा। मेरी बातों को आप फिर से समझ ले। आपसे भी अगर पूछा जाएगा दो मेटल हाथ में दे करके कि यार इन दोनों मेटल में कौन, किसमें मेटेलिक कैरेक्टर ज्यादा है, तो तुम भी बोलोगे यार ठोकना बजाना है, कौन सॉलिड है, कौन ज्यादा स्ट्रांग है, मतलब किसके अंदर bonding force metallic bond strong है। सिंपल, ऐसे भी प्रेजेंट करोगे। कोई ज्यादा दिमाग लगाएगा तो वो ये भी बोल सकता है दोनों में से कौन आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। तो सवाल है आप क्या कंसीडर करने जा रहे हो मेटालिक कैरेक्टर का। अगर मेरी बात बोलो, जो मैंने अच्छे बुक्स को मैंने देखा है और समझा अच्छे लोगों से डिस्कशन के बाद जो मैं चीजें बता रहा हूं, मेटालिक कैरेक्टर का वही मतलब हुआ किसके अंदर मेटालिक बॉन्डिंग स्ट्रांग है, मेटल का कैरेक्टर, वही हुआ मेटालिक कैरेक्टर। और दूसरा वाला जो कैरेक्टर है electron loss tendency, actually that is not metallic character, that is electropositive character. लेकिन पूछने वाले खुद डिफरेंशिएट कर पाए तब तो, मेरी बात को समझो, पूछने वाले दोस्त खुद डिफरेंशिएट कर पाए तब तो। तो जब पूछने वाले डिफरेंशिएट नहीं कर पाएँगे तो फिर कैसे होगा? तो पूछने वाले को डिफरेंशिएट करके ये चीज को पूछना चाहिए, ठीक है। तो चलो आ, मैं इसको और क्लियर करता हूं थोड़ा, आ जाओ, ध्यान दो। Metallic character in general left और डाउन जाने पर इंक्रीज करेगा, ध्यान से, in general metallic character increase करेगा। क्यों? IONISATION ENERGY डिक्रीज करेगा। हमने बोला ये नजरिया मेरा सही नहीं है, लोग ले लेते हैं, ठीक है, आपको भी अगर ऑप्शन नहीं मिलेगा तो आपको उसकी, उसी अकॉर्डिंग चलना होगा, बट मेरा, मेरा ये लुकआउट नहीं है। मैं बोलूँगा मेटेलिक कैरेक्टर को आप डील करेंगे, dealt with strength of bonding inside the metal, inside the metal. अच्छी बात है। एग्जाम्पल आयरन का ज्यादा सोडियम से, एग्जाम्पल टीन का ज्यादा पोटेशियम से, क्योंकि ये पी ब्लॉक और ये एस ब्लॉक, एस ब्लॉक की मेटेलिक बॉन्डिंग कमजोर होती है। हमने आपको पहले पढ़ाया हुआ भी है कि एस ब्लॉक की मेटेलिक बॉन्डिंग वीक होती है।
तो टीन की ज्यादा पोटेशियम, आयरन ज्यादा सोडियम से, क्लियर है। जिंक की स्ट्रांग होगी मर्क्यूरी से, क्योंकि मर्क्यूरी लिक्विड है वीक मेटेलिक बॉन्डिंग के कारण, और जिंक सॉलिड एलिमेंट है। और जो ये चीज है एक्चुअली इसको क्या बोला हमने, इसका एक नाम है इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर। सही चीज जो है वो मैंने आपको सिखाया, अदरवाइज लोग यही पढ़ते हैं जिसको हमने काटा है कि metallic character electron loss tendency, तो जिधर IONISATION ENERGY डिक्रीज करेगा उसको मेटेलिक कैरेक्टर, और जो ये चीज है एक्चुअली वो है इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर। तो अगला एप्लीकेशन मैं लेके आ रहा हूं पहले इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर। मेटेलिक कैरेक्टर में क्या बोलोगे, क्या बोलोगे इसमें पॉइंट? सर डी ब्लॉक, तब सर पी ब्लॉक और तब सर एस ब्लॉक। और मेटेलिक बॉन्डिंग इसमें अपवर्ड इंक्रीज स्ट्रांग था या downward? Generally downward, zinc cadmium mercury में नहीं, बाकी जगह डाउनवर्ड। और एस ब्लॉक वगैरह में किधर था मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रांग? अपवर्ड। याद होगा आपको, हमने पढ़ाया है शुरुआत के लेक्चर्स में, जहां पर हमने मेटेलिक बॉन्डिंग को क्लियर किया था कि डी ब्लॉक में नीचे ज्यादा strong metals, strong metallic bonding आपको मिलेगी, डेंसिटी वगैरह भी उसकी वजह से ज्यादा है, या कह लो हार्डनेस ज्यादा है, और बहुत सारे प्रॉपर्टी भी हमने पढ़ाए हुए हैं। डी ब्लॉक में जनरली डाउनवर्ड और एस ब्लॉक में वहीं पर अपवर्ड। लिथियम की हार्डनेस ज्यादा है, लिथियम की कोहेसिव एनर्जी ज्यादा है, सीजियम या सीजियम तो आप जानते हो काफी सॉफ्ट है, आप तो उसको चाकू से भी काट सकते हो आराम से। आ जाओ, तो मेटेलिक कैरेक्टर को वैसे अगला एप्लीकेशन ले लेते हैं अपन इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर। अब ये दोस्त ये कौन सा कैरेक्टर है? Dealt with electron loss tendency. Deal करोगे इसको किस चीज से? इलेक्ट्रॉन लॉस टेंडेंसी से। दैट इज ये आपका एम गया किसमें? एम प्लस में। तो आप क्या बोलोगे कि ये कैरेक्टर कब ज्यादा होगा? जब आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज होगा, आसानी से पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा। तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर क्या बोलेंगे दोस्त हम लोग, क्या बोलेंगे अपन? इनवर्सली प्रोपोर्शनल IONISATION ENERGY. सही है ना जी? Electropositive character inversely proportional IONISATION ENERGY. अच्छे से देखोगे, जो आसानी से पॉजिटिव चार्ज लाए, तो पॉजिटिव चार्ज कब आसानी से लाएगा? जब IONISATION ENERGY कम होगी, तो इनवर्सली प्रोपोर्शनल IONISATION ENERGY. मतलब lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, down the group जाने पर इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर इंक्रीज करेगा।
इस तरह से अगर बोला जाए, मोस्ट, अच्छे से देखना, फिर अचानक मैं कंफ्यूजन क्रिएट करवा दूँगा। Most electropositive, most electropositive element of periodic table is which one? बोलो। लेफ्ट और डाउन IONISATION ENERGY घटेगा तो लेफ्ट और डाउन इंक्रीज करेगा आपका इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर, तो कौन हो जाएगा? लेफ्ट और डाउन सीजियम। बहुत सारे लोग पढ़ते हैं कि सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर, मैं याद दिलाता हूं, शायद याद भी आ जाए कुछ लोगों को। Most electropositive element of periodic table is, is lithium. बहुत सारे लोग ये पढ़ते हैं, कौन? लिथियम। गलत पढ़ते हैं। अगर आपको नहीं आता है तो ज्यादा अच्छी बात है। क्या पॉइंट है, क्या कंफ्यूजन है? ये जो लिथियम वाला हिसाब किताब है ना, वो स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट है, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज वो है आपका लिथियम। तो इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर और reducing power of metal both are different things, both are different things. ध्यान से सुनो, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं। Reducing power, reducing agent, loss of electron, reducing agent undergoes oxidation, loss of electron. तो इलेक्ट्रॉन देखो लोग कैसे सोचते हैं, स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट वो होगा पीरियोडिक टेबल में जो आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, ऑक्सीडेशन में जो जाएगा लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो आसानी से लूज कौन करेगा, जिसकी IONISATION ENERGY कम होगी, तो उस अकॉर्डिंग सीजियम आंसर होना चाहिए। बट जी नहीं, ये जो रिड्यूसिंग पावर बनता है वो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज उसी का सीरीज है रिड्यूसिंग पावर का, और वो सिर्फ आयोनाइजेशन पर डिपेंड नहीं करता दोस्त, वो सब्लिमेशन इंथैल्पी, IONISATION इंथैल्पी और इन दोनों के साथ हाइड्रेशन इंथैल्पी के सम पर डिपेंड करता है। तो एक्चुअली लिथियम जो आपका स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट हो जाता है, उसके पीछे का लॉजिक वो हाइड्रेशन इंथैल्पी है, हाइड्रेशन एनर्जी उसके पीछे का लॉजिक है। तो आप कभी नहीं बोलेंगे कि मतलब, अ, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर रिड्यूसिंग पावर एक ही है। लोग इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज मिलता जुलता नाम, मिलते जुलते नामों से हमेशा बोला जाता है सावधान रह, हमेशा। तो लोग, लोगों को कंफ्यूजन क्या है, इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में सबसे ऊपर है लिथियम, इसीलिए वो मोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव। जी नहीं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर का मतलब क्या हुआ दोस्त? उसका मतलब हुआ जो आसानी से इलेक्ट्रॉन लूज करे, और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन वो IONISATION ENERGY पर डिपेंड करता है, क्योंकि आपका यहां फेज सिर्फ गैस होता है, जबकि ये जो रिड्यूसिंग पावर होता है ये इस पर डिपेंड करता है कि कोई सॉलिड मेटल कन्वर्ट कर दिया जाए एक्वस आयन में, एक्वस पानी हाइड्रेटेड, इस पर यह रिड्यूसिंग पावर डिपेंड करता है कि सॉलिड मेटल को कन्वर्ट करना है एक्वस आयन में, तो सोचो पहले सॉलिड मेटल को ले जाना पड़ेगा गैस मेटल में, सब्लिमेशन इंथैल्पी, फिर गैस मेटल को इलेक्ट्रॉन दे के निकालोगे, इलेक्ट्रॉन निकालोगे एनर्जी दे के IONISATION ENTHALPY, और तब उस आयन को वाटर में डालोगे तो हाइड्रेशन होगा, लिबरेट्स हाइड्रेशन इंथैल्पी। तीनों का एल्जेब्रिक सम जितना नेगेटिव होगा उसका कंसर्न्ड मेटल इन जनरल उतना स्ट्रांग रिड्यूसिंग एजेंट और इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में उतना ऊपर होगा। कितना लफड़ा है उसमें, वो रिड्यूसिंग पावर वहां से डिसाइड होगा। और वो टॉपिक भी आएगा, आगे आएगा टॉपिक, अपन डिस्कस करेंगे। और इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर को उन सब किसी चीज से लेना देना नहीं है। गैसियस फेज का metal loss of electron gaseous phase में, सिर्फ आयोनाइजेशन। और इसमें क्या क्या चीज, therefore reducing power character becomes the function of enthalpy of sublimation, enthalpy of ionization and enthalpy of hydration. समझ में आया? जबकि electropositive character depends only on किसमें, किसमें, IONISATION ENERGY पर। तो देखो कितना प्रैक्टिकली डिफरेंट चीज है ये, ठीक है। अगर मैं एग्जांपल बोलूं सोडियम और कैल्शियम में कौन इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर ज्यादा है, तो ये one A two A IONISATION ENERGY sodium की कम होगी, ये टू ए स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है थोड़ा, तो सोडियम। लेकिन इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में जो रिड्यूसिंग पावर है, तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज को दोस्त अगर देखोगे कि कौन ऊपर है, तो बेटा आपको सोडियम नहीं कैल्शियम ऊपर दिखेगा। तो जरूरी यह भी नहीं है कि हमेशा दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल ही होता। कौन दोनों, कौन दोनों, रिड्यूसिंग और, अ, इलेक्ट्रोपॉजिटिव, उल्टा ही होता। या जरूरी यह भी नहीं है कि दोनों का ट्रेंड हमेशा सेम ही होता है, सेम भी हो सकता है, डिफरेंट भी हो सकता है। तो हमने इस पेज में बहुत खूबसूरती से डिस्कस किया मेटेलिक कैरेक्टर को, पहले आपका कंफ्यूजन दूर किया कि metallic character electron loss tendency नहीं है, वो मेटल की रिजिडिटी है। अलग बात है वो ऑप्शन नहीं दिखे तब आप उस पर जाएंगे IONISATION ENERGY पर। और फिर हमने बोला कि मेटेलिक कैरेक्टर डी ब्लॉक, तब पी ब्लॉक, तब एस ब्लॉक के मेटल के लिए जनरल ज्यादा रखोगे, डी ब्लॉक में डाउनवर्ड इन जनरल इंक्रीज करता है और एस पी ब्लॉक में जनरली अपवर्ड इंक्रीज करता है। और फिर हमने क्या बोला कि, अ, electropositive character electron loss tendency है, dealt with IONISATION ENERGY, reducing power वो सॉलिड मेटल को एक्वस आयन में कन्वर्ट करते हैं तो dealt with sublimation enthalpy, ionization enthalpy as well as hydration enthalpy, जो आगे आएगा। तो आज का लेक्चर बहुत ही शानदार, बहुत अच्छा, बहुत अलग तरह का लेक्चर है। अगले लेक्चर में हम लोग लेकर के आने वाले हैं, अ, बहुत सारा एप्लीकेशंस।
प्रॉब्लम्स जिसको आप कह रहे हैं। IONISATION ENERGY पर ढेर तरह के अलग-अलग तरह के एक कंप्लीट लेक्चर अपन उस पर प्रॉब्लम्स के करेंगे। तो आप उससे पहले अच्छे से IONISATION ENERGY को आपको जो बुक सजेस्ट किया गया है उससे अच्छे से प्रैक्टिस कर ले, और अगले लेक्चर के आने से पहले आप जम करके प्रैक्टिस करके बैठे रहें और इंतजार करें, एंजॉय करें हमारे साथ IONISATION ENERGY के एग्जाम्पल्स को, खूबसूरत चीजों को। ये पीरियोडिक प्रॉपर्टीज नहीं है, इसमें S block, P block, D block, सारे ब्लॉक्स को हम एक साथ चल रहे हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आप स्क्रीनशॉट लीजिए इत्मीनान से। Thank you so much.